नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। uttar pradesh के जनपद सहारनपुर थाना सरसवा क्षेत्र के आसपास के गांव और थाना चिलकाना क्षेत्र के आसपास के गांव में सहारनपुर पुलिस आबकारी विभाग द्वारा ड्रोन कैमरा चलाकर नशे का कारोबार करने वाले और अवैध रूप से शराब बनाने वाले लोगों पर की जा रही है ड्रोन कैमरे से निगरानी। ये भी जानकारी सामने आई है। आपको बता दें कि सहारनपुर के थाना सरसवावा क्षेत्र के यमुना नदी के आसपास लगे गांव का पुलिस प्रशासन द्वारा ड्रोन कैमरे से निगरानी रखी जा रही है, क्योंकि सरसावा एक ऐसा क्षेत्र है जो जमुना नगर से लगा हुआ है और इस क्षेत्र में अवैध रूप से जंगलों में शराब बनाई जाती है और इसके साथ ही यमुना नगर से uttar pradesh में सप्लाई भी की जाती है। और इसी को लेकर सहारनपुर पुलिस और आबकारी विभाग द्वारा आसपास के क्षेत्र में ड्रोन कैमरे से निगरानी की जा रही है। आपको बता दें कि uttar pradesh का जनपद सहारनपुर उत्तराखंड और हरियाणा पंजाब से लगा हुआ है और लगातार जनपद सहारनपुर में हरियाणा शराब की तस्करी बड़े पैमाने पर की जाती है और इसी की सुरक्षा को लेकर जनपद सहारनपुर में सहारनपुर एसएसपी द्वारा पुलिस विभाग को सख्त आदेश दिए गए हैं कि जनपद सहारनपुर के थाना सरसावा क्षेत्र के आसपास के गांव पर ड्रोन कैमरे से निगरानी की जाए, जिससे कि हरियाणा से तस्करी कर यूपी में लाई जाने वाली शराब और शराब तस्करों पर कड़ी निगरानी रखी जाए।
करोड़ एनपीएस के काम पर और बार बार यह है दिसंबर की ब्रांच नंबर आवंटन करने कोई नोटिस नहीं दे रहा है और
सर, थाना चिलकाना और सरसावा में शराब की तस्करी और नशा तस्करी करने वालों पर ड्रोन कैमरे से निगरानी की गई। सर, क्या पूरा मामला है, किस तरह का अभियान चलाया जा रहा है?
देखिए, थाना चिलकाना और थाना सरसावा में जो यमुना नदी से लगा हुआ क्षेत्र है, नदी के खादर में अवैध रूप से शराब का कारोबार करने वाले और शराब की भट्टियों की तलाश के संबंध में पुलिस एवं आबकारी की टीम के द्वारा वहां गश्त भी की गई और ड्रोन कैमरे से पूरे नदी के क्षेत्र को उसकी तलाश करके उसकी फोटोग्राफी वीडियोग्राफी की गई कि कोई भी इस तरह का अवैध व्यापार ना करने पाए।
बार बार संदेश दिया पैसा बुला रहे कितने लोग हैं यहाँ पे? 800 करीब हैं। 800 लोग। तो तुम 800 लोगों को कहाँ बुला रहे हो तुम्हारे यहाँ पे? तुम कहना सभी लोग पुलिस ऑफिस में आ जाएं, आंचलिक कार्यालय में उपस्थित होने 800 लोग आ जाएंगे तो कपड़े फाड़ देंगे तुम्हारे वहाँ पर।
और कल पूरे दिन भर यह अभियान चला। भविष्य में भी नशे के कारोबार पे रोकथाम के लिए इस तरह के अभियान चलते रहेंगे।
जनपद बांदा के टीएसएस डिंगवाही विद्युत के कर्मचारियों द्वारा कार्य बहिष्कार किया गया है। बताया गया है कि ठेकेदार द्वारा कर्मचारियों का शोषण किया जा रहा है, जिसके कारण उनका परिवार भुखमरी के कगार पर पहुंच गया है। और कर्मचारियों का साफ तौर पर कहना है कि उन्होंने विभागीय अधिकारियों से भी कई बार इसकी जानकारी दी है, लेकिन अधिकारियों द्वारा केवल आश्वासन दिया जाता है और ठेकेदार के पास जाते हैं तो ठेकेदार कहता है कि पैसा आ जाएगा, लेकिन बहानेबाजी करके टाल मटोल किया जा रहा है। और वहीं कर्मचारियों के अनुसार उनका 18 महीने का पीएफ का पैसा भी ठेकेदार द्वारा नहीं दिया जा रहा है, जबकि हर महीने वेतन से पीएफ का पैसा काटा जाता है, लेकिन कर्मचारियों को उसका पैसा नहीं दिया जाता। इन्हीं समस्याओं को लेकर टीएसएस विद्युत डिगवाही कर्मचारियों के द्वारा बहिष्कार काम का किया गया है।
जब से हम लोग काम कर रहे हैं यहाँ से, जिसमें 2 साल इसके पूरे होने जा रहे हैं, ठेकेदार का दो महीने 3 महीने और बचे हैं। 2 साल में इतने वादे किया, पेमेंट नहीं दिया, जिसमें हम लोगों का किसी का 5 महीने का, किसी का 6 महीने का इस तरह पेमेंट पड़ा है। हम लोग पेमेंट के लिए बात करते हैं, उच्च अधिकारियों से बात करते हैं, वो भी समझा देते हैं कि भाई आ जाएगा पेमेंट, क्या है आ जाएगा। लेकिन ठेकेदार से जब बात करते हैं तो ठेकेदार सिर्फ डेट भर देता है, आश्वासन देता है, पेमेंट नहीं देता।
यहाँ से रेलवे को विद्युत सप्लाई होती है, एक तरह का पावर हाउस आप कह सकते हैं।
आज आप लोग कार्य बहिष्कार किए हैं, क्या कारण है कार्य बहिष्कार करने का?
कार बहिष्कार का कारण मेन है, यहाँ पे हम सभी लोग रेलवे द्वारा प्रधान श्री माननीय नरेंद्र मोदी द्वारा निजीकरण कराया गया है रेलवे का, उसके द्वारा एक ठेकेदार को यहाँ का ठेका दिया गया, टेंडर मिला है रेलवे द्वारा।
यूपी के पीलीभीत जनपद के बरखेड़ा थाना क्षेत्र के बहादुरपुर हुक्की गांव के रहने वाले बाबूराम ने कई ग्रामीणों के राशन कार्ड के लिए अपात्र बताते हुए पूर्ति विभाग में शिकायत की थी और जब गांव वालों ने बाबूराम से शिकायत का कारण पूछा तो वही इस बात पर आग बबूला हो गए और अपनी बंदूक से फायर कर दिए। और घटना के दौरान पास में ही गन्ने से लदी ट्रॉली पर रस्सा बांध रहे विवश भर दयाल राम बुजुर्ग व्यक्ति के पैर में गोली लग गई और गोली लगने के बाद गांव में अफरा तफरी का माहौल बन गया और सूचना पर पहुंची पुलिस ने तुरंत ही गंभीर बुजुर्ग को जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां उसकी हालत गंभीर देखते हुए जिला अस्पताल के डॉक्टरों ने उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया है। बागपत शुगर मिल पर परिवहन विभाग द्वारा और जिला अधिकारी की उपस्थिति में अभियान चलाकर मिल को गन्ना आपूर्ति करने वाले ट्रैक्टर, ट्रॉली, ट्रकों पर इसको लेकर रेड फ्लैग लगाया गया है। आपको बता दें कि रिफ्लेक्टर रेड फ्लैग लगाया गया है और मिल परिसर के can card में बाइक क्रय केंद्रों से गन्ना लाने वाले ट्रैक्टर, ट्रॉली, ट्रक आदि पर इस रेड फ्लैग को लगाया गया है। और इस मौके पर वरिष्ठ संभागीय परिवहन अधिकारी AK Singh Rajput ने बताया कि चीनी मिल बागपत क्षेत्र में कई गन्ना क्रय केंद्र आते हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में किसान सीधे मिल गेट पर ट्रैक्टर, ट्रॉली और अन्य वाहनों से गन्ना आपूर्ति करते हैं और जबकि क्रय केंद्र से ट्रकों के माध्यम से गन्ना भरकर चीनी मिल के केंद्रों में कुछ आ जाता है। ऐसे में बड़ी संख्या में गन्ने से भरे ट्रैक्टर ट्रॉली जो रात को सड़कों से होकर चीनी मिल पहुंचते हैं। और इसी मौके पर बागपत शुगर मिल के ही प्रधान प्रबंधक वीपी पांडे ने कहा कि जो वाहन या कृषक रिफ्लेक्टर नहीं किए जाएंगे उनको लेकर पुलिस ने यातायात सुरक्षा अधिनियम के तहत चालान काट देगी और जिसकी पूरी जिम्मेदारी वाहन स्वामी की ही होगी। झांसी में तमंचे के बल पर एक दंपति को लूटने वाले दो शातिर अपराधियों को पुलिस ने आज गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि उनके पास से लूटे गए जेवरात, घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल, तमंचा, कारतूस बरामद किए गए हैं। और इस घटना का खुलासा करते हुए पुलिस अधीक्षक नगर राधेश्याम राय ने बताया है कि रक्षा थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम डोमागोर में रहने वाले कदम सिंह की भांजी की नवाबाद थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम गुमनवारा में 20 नवंबर को शादी थी और कदम सिंह अपनी पत्नी के साथ भांजी की शादी में गया था। जब वो शादी से वापस लौट रहा था तभी रक्षा के निकट मोटरसाइकिल सवार दो युवकों ने उन्हें रोककर तमंचा लगाकर उसकी पत्नी के सोने के जेवर आदि छीन लिए और भाग निकले। और इसके साथ ही कदम सिंह ने ये भी जानकारी दी है कि इस मामले की सूचना रक्षा पुलिस को दी गई और पुलिस तभी से इन बदमाशों की तलाश में है। और इसके साथ ही कल रात को पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर दोनों शातिर बदमाशों को धर दबोचा और पूछताछ के दौरान पकड़े गए बदमाशों ने अपने नाम सत्यम यादव निवासी ग्राम सिमरा थाना रक्सा और राजा यादव निवासी जिगना जिला दतिया मध्य प्रदेश बताया है। उनके पास से लूटे गए जेवर और एक तमंचा, दो कारतूस और घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली गई है। और एसपी सिटी के अनुसार पकड़े गए बदमाशों का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है। खबर बलरामपुर से है, जहां पर यहां एक ही परिवार के 4 लोगों ने जहर खाकर जान देने की कोशिश की है। इसमें परिवार के ही 2 बच्चे समेत 3 की मौत हो गई है, जबकि एक का इलाज स्थानीय अस्पताल में जारी है। बताया जा रहा है कि घटना की सूचना मिलने पर पुलिस ने घटनास्थल का निरीक्षण कर कार्रवाई शुरू कर दी है।
यहाँ मौका है, यहाँ पे एक मकान में ताला अंदर ताला बंद किए हैं और खोल नहीं रहे हैं। तो इस सूचना पे पीआरवी हमारी आई और उसको दरवाजे को, लोहे का दरवाजा ऐसे काट कर देखा, 4 लोग पड़े थे, जिसमें एक जो पुरुष हैं वो जीवित थे, मंटोले नाम है इनका, चाट की दुकान लगाते थे, उनको चिकित्सालय भेजा गया है। 3 लोग मृत पाए गए हैं और कार्रवाई की जा रही है।
ललितपुर में सोशल मीडिया पर कोटेदार का एक वीडियो वायरल हो रहा है। कस्बा जखोरा के मजरा नवीन जखोरा के कोटेदार की काली करतूत उजागर होती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रही है। दरअसल कोटेदार गेहूं में चावल मिलाकर लाभार्थियों के साथ छल किया जा रहा है और कोटे की दुकान पर गेहूं में चावल मिलाने का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। महंगे गेहूं में सस्ता चावल मिलाकर पात्र लाभार्थियों को गेहूं की रेट में चावल बेचता है। बागपत पुलिस और सर्विलांस टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है। बीते 22 तारीख को इसको लेकर लुटेरे ने चालक को बंधक बना लूट की इस वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए थे, जिसके बाद से पुलिस और सर्विलांस की टीम लुटेरे की तलाश में जुटी हुई थी। दो लुटेरे साहिब और आजाद को पुलिस ने घायल हालत में ही लुटेरे को गिरफ्तार कर लिया है और इसके साथ ही लुटेरे ने कोहरे का फायदा उठाकर धीमी गति से चल रहे कैंटर को रुकवाकर इस लूट की वारदात को अंजाम दिया और मौके से फरार हो गए थे। पुलिस ने लुटेरे की निशानदेही पर लूटे गए कई कुंटल चावल, जिनकी अनुमानित कीमत करीब 10 लाख रुपए बताई जा रही है, वो भी बरामद कर लिया है और साथ ही पुलिस लुटेरे के आपराधिक इतिहास को खंगालने में जुट गई है। बिसोली के पृथ्वीपुर गांव में सुबह लगभग 4 बजे एक मकान का लेंटर गिरा, जिसमें दबकर 3 बच्चों सहित एक महिला की बताया जा रहा है कि घायल हो गए हैं। और इसके साथ ये भी जानकारी सामने आई है कि पूरा मामला जनपद बदायूं के बिसोली कोतवाली क्षेत्र के पृथ्वीपुर गांव का है, जहां के रहने वाले मोरपाल पुत्र हरपाल अपनी पत्नी नन्ही देवी और अपने 3 बच्चों के साथ घर में सो रहे थे। तभी सुबह करीब 4 बजे मकान का लेंटर भरभरा कर गिर गया और बहुत तेज धमाके के साथ आवाज हुई, जिसकी आवाज सुनकर आस पड़ोस के रहने वाले लोग भागकर पहुंचे। तभी वहां जाकर देखा तो उसमें नन्ही देवी और उनके 3 बच्चे दब गए थे। तभी कड़ी मशक्कत के बाद ही सभी को निकाला गया और इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर किया गया है, जिसमें महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है।
बदायूं में पुलिस अधीक्षक ने बिसोली कोतवाल को निलंबित किया है। बिसोली कोतवाली की चौकी दवतोरी क्षेत्र के ग्राम लक्ष्मीपुर में भैंस चोरी के प्रकरण में गाज गिरी है और चोरी के शक में युवक को पकड़कर पुलिस ने युवक को थर्ड डिग्री टॉर्चर भी किया है। और इस घटनाक्रम में चौकी इंचार्ज वारिश खान और 2 सिपाही निलंबित हुए थे। और इस प्रकरण में प्रथम दृष्टया से देखा जा रहा है कि शिथिलता पाए जाने पर तत्काल प्रभाव से बिसोली कोतवाल को निलंबित किया गया है। कोल्हुई थाना क्षेत्र के राष्ट्रीय राजमार्ग 24 पर मौजूद गुलरिहा कला की जगह एक सीसीटीवी फुटेज सामने आया है, जिसे हर कोई देखकर हैरान हो गया है। दरअसल बताया जा रहा है कि डिलीवरी बॉय बाइक से गैस सिलेंडर लेकर जा रहा था, तभी एक दूसरे बाइक से उसकी टक्कर हो गई और जिसमें दोनों बाइक सवार सड़क पर गिर गए। वहीं तत्काल गलत साइड से एक ट्रक आ गया और जिसके नीचे डिलीवरी बॉय आ गया, लेकिन गैस सिलेंडर ट्रक के पहिए में फंस गया और जिससे डिलीवरी बॉय बाल बाल बच गया। ट्रक वहां से भागता बना। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इस पूरी घटना का वीडियो पास में ही लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुका है। Mahoba के शहर कोतवाली के ही दमोरा गांव में सरकारी स्कूल में बच्चे झाड़ू लगा रहे हैं और छात्राओं से झाड़ू लगवाने का वीडियो अब वायरल होने लगा है। बता दें आपको कि पढ़ाई करने की बजाय बच्चों से स्कूल की सफाई कराई जा रही है। और ये भी आपको जानकारी दे दें कि कड़ाके की ठंड में छात्राएं झाड़ू लगाने को मजबूर नजर आ रही है। उच्च प्राथमिक विद्यालय दमोरा का ये वीडियो वायरल होने से अब हड़कंप मचा हुआ दिखाई दे रहा है। मौजूदा समय में कोरोना काल के बाद नेपाल में भारतीय पर्यटकों की संख्या बढ़ी है और नए साल पर भारतीय पर्यटक इन दिनों नेपाल के पोखरा और काठमांडू शहर में घूमने के लिए जा रहे हैं। लेकिन 2 दिनों से ऐसा मामला सामने आ रहा है जिसमें भारतीय पर्यटकों को लूटपाट का शिकार होना पड़ रहा है। आपको बता दें कि बेलहिया सीमा पर पहले तो भंसार के नाम पर उन्हें लूटा जा रहा है, फिर काठमांडू पहुंचने पर रूम दिलाने के नाम पर उनसे मारपीट भी की जा रही है और जबरिया उनका पैसा लूट लिया जा रहा है। राजस्थान, मुजफ्फरनगर, मेरठ के लोगों से कुल मिलाकर तकरीबन 3 लाख रुपए लूटा गया है। लोग वापस भारत आकर सोनौली थाने में और एक लोग नौतनवा के ही उप जिलाधिकारी से इसकी लिखित शिकायत की है, लेकिन मामला एक देश से दूसरे देश का होने की वजह से कोई कठोर कदम नहीं उठाया जा रहा है। आपको बता दें, इसको लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं एसपी ने बताया है कि अगर किसी के साथ इस तरह की घटना होती है तो तुरंत 100 नंबर पर फोन करें। अगर ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो बॉर्डर पर पहुंचने के बाद एक लिखित शिकायत बहलिया प्रहरी के पास करें और उनका ईमेल, फोन और व्हाट्सएप पर कार्यवाही करने के बाद सूचना दे दी जाएगी। उन्नाव के पूर्व कोतवाली क्षेत्र के बाजीखेड़ा में शराब घर के लाखों की चोरी से हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि अज्ञात चोरों ने लगभग 3 किलो चांदी और 100 ग्राम सोने के जेवरात भी पार किए हैं और बताया भी जा रहा है कि 8 लाख से ज्यादा चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है। सीओ पूर्वा डॉग स्क्वाड और पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और इसके साथ ही फॉरेंसिक टीम मौके पर पड़ताल शुरू कर चुकी है। खबर उन्नाव से है, जहां के जिला अस्पताल में कोविड वैक्सीन खत्म होने से वैक्सीन लगवाने आ रहे लोग निराश होकर वापस लौट रहे हैं। बता दें आपको कि जहां कोरोना वायरस एक बार फिर से अपने पैर पसार रहा है, वहीं जिले में वैक्सीन खत्म हो जाना एक बड़ी लापरवाही बताई जा रही है। वहीं वैक्सीन लगवाने आ रहे लोगों का कहना है कि वैक्सीन बूथ में ताला लगा हुआ है, कोई भी मौजूद नहीं है, जिससे काफी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उन्नाव जहां पर आज जिला अस्पताल में हेल्थ एटीएम मशीन का शुभारंभ किया गया। बता दें आपको, जिसका सदर विधायक पंकज गुप्ता ने पहुंचकर हेल्थ एटीएम मशीन का फीता काट कर शुभारंभ किया है। और ये भी जानकारी आपको दे दें कि इस मशीन कई प्रकार की जांच निःशुल्क की जा सकेगी और इस मशीन में 10 से 15 मिनट के समय में जांच कर रिपोर्ट प्राप्त की जा सकेगी। उन्नाव में फ्लोर मिल के गल्ला गोदाम एसडीएम के छापेमारी से व्यापारियों में हड़कंप मच गया है। गल्ला गोदामों पर छापेमारी से व्यापारियों में हड़कंप दिखाई दे रहा है। नगर की शांति फ्लोर और राजेश्वरी फूड प्रोडक्शन का छापा मारा गया है। मौजूद ओवरलोड ट्रकों पर कार्रवाई हेतु पुलिस को सौंपा गया है और मंडी सचिव, राजस्व विभाग की टीम और भारी पुलिस बल मौजूद रहे। हजारों लाखों की तादाद में गेहूं, चावल और धान की बोरियां मिली हैं। पूरा मामला बांगरमऊ नगर के शांति फ्लोर मिल और राजेश्वरी फूड प्रोडक्शन का बताया जा रहा है।
जनपद बिजनौर के बास्टा में झमामबाड़े की जमीन की पैमाइश के मामले में शिकायतकर्ता ने लगाया है कानूनगो और लेखपाल पर सरकारी कार्यालय से फाइल गायब करने का आरोप लगाया है और शिकायतकर्ता ने फाइल दफ्तर से ले जाने वाले के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराने की मांग की है। फाइल ले जाने और वापस फाइल लाने का वीडियो भी अब सामने आ गया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए news world india.